रियल्मी Q3 Pro, Fast Refresh Rate, AMOLED Display, Powerful Flexibrate 5G Chipset, UFS 3.1 Storage, Triple Camera Setup, Under the Display Fingerpin Scanner and many more. दोस्तो आज में Realme Q3 Pro का Unboxing Hands-On Review बताने वाला हूं. फिल्हाल ये फोन इंडिया में लॉंच नहीं हुआ है, तो ये Unboxing मेरे फ्रेंड ने चाइना से सेर किया है. मेरा नाम मिलन है और आप देख रहे है टेकी स्ट्रीट लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला की वह देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले. और बेल आइकन को दबा के All कर दीजे ताके आपको लेटेस्ट ओसम टेक अपडेट की लॉट्फिकेशन सबसे पहले मिल सेके जैसे ही हम नया वीडियो अपलोड करते हैं. तो सबसे पहले Realme Q3 Pro के Unboxing से सुरू कर लेते हैं. तो ये है येलो कलर में Realme Q3 Pro का Box, Box के टॉप में फोन की ब्रांडिंग दी गई है और बेक में रेम स्टोरेज इन्फोमेशन दी गई है. Box के प्लास्टिक व्रेप को हटा लेते हैं और Box के लीड को ओपन कर लेते हैं. ओपन करते ही एक Cardboard Box देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर Sim Ejector Tool, User Manual और एक ग्रे कलर में Case देखने को मिल जाता है. और ये है Realme Q3 Pro phone. पहले बाकी का Box Content देख लेते हैं, बात में फोन की डीटेल में बात करते हैं. और ये है 30-weight का Power Adapter. मैंने यहाँ पे 65-weight का Expect किया था. और ये है White Color में Type-C to A Cable. बस यही सब कुछ मिल जाता है Box Content में. फोन के plastic prep को हटा लेते हैं और बात करते हैं फोन की design और build की. फोन को सबसे पहले start कर लेते हैं. और start करते हैं Realme का branding नजर आता है. और powered by Android लिखा हुआ मिलता है. रियल्मी Q3 Pro में 6.43 inch की punch hole वाली screen मिल जाती है. जहाँ पे bezels और chin कम दी गई है. लेकिन मुझे punch hole size में थोड़ा बड़ा लग रहा है. फोन के back की बात करें तो back में triple camera module दिया गया है और day to lip mention किया है. और ये phone blue color में देखने को मिल जाता है. इसके अलावा और दो colors देखने क मिल जाते हैं. ब्लेक और electric yellow. फोन का back और frame प्लास्टिक का बना है. और front कौन से glass से protected है वो company ने specify नहीं किया है. ओर ओर फोन की design में कुछ नया नहीं है. common design है. बस in hand fill अच्छी मिलती है क्योंकि weight कम है. Realme Q3 Pro में display की बात करें तो 6.43 इचकी AMOLED display दी गई है. और resolution Full HD Plus मिल जाता है. और display काफी अच्छी है, color और contrast level भी अच्छा है. और refresh rate 120 Hz की मिल जाती है. यानि gaming में, animation में और scrolling काफी अच्छी smoothness मिल जाएगी. और display HDR 10 Plus को भी support करती है. और multimedia experience भी इसमें बहुत ही अच्छा मिल जाएगा. क्योंकि 3.5 में audio check भी दिया गया है. Realme Q3 Pro में performance की बात करें तो MediaTek Dimensity 1100 5G chipset लगी है. जो 6NM platform पे बनी है. और ये super performance chipset है. High end games इसमें high setting पे खेल पाएंगे. और storage यहाँ पे UFS 3.1 मिल जाएगी. और phone में 3 variants मिल जाएगे. 6GB RAM 128GB storage, 8GB RAM 128GB storage और 8GB RAM 256GB storage. यहाँ पे storage को expand नहीं कर सकते क्योंकि कोई microSD card का slot नहीं मिलेगा. यानि जितना storage है उतने से ही काम चलाना पड़ेगा. Realme Q3 Pro में camera की बात करें तो rear facing triple camera setup मिल जाएगा. जहाँ पे primary 64MP का camera दिया है. Secondary 8MP का ultra wide और 3rd 2MP का macro sensor दिया है. Front में 16MP का selfie camera मिल जाता है. Phone में 4K video 60fps से record कर सकते हैं. तो अच्छी बात है. Overall camera यहाँ पे average है इस price segment के हिसाप से. Realme Q3 Pro में OS की बात करें तो Realme UI 2.0 पे चलता है. जो बहुत सारे features के साथ आता है. और best है Android 11 के उपर. और UI काफी optimizer, stock Android जैसा experience यहाँ पे मिल जाएगा. Realme Q3 Pro में battery की बात करें तो 4500 mAh की battery दी गई है. जो average use पे एक वोट का fast charger मिल जाएगा. जो करीब 59 minutes में ही battery को 0 to 100% charge कर देता है. Realme Q3 Pro के price की बात करें तो base variant की चाइना में price 1799 चिनी युवान है. इंडियन रुपीज में convert करें तो करीब 20,800 तक होती है. और यही price में इंडिया में launch होता है तो बहुत ही अच्छी बात ही. Conclusion पर आए तो fast refresh rate, AMOLED display, 3.5M audio check, super performance chipset, dual 5G connectivity लेकिन camera average है और battery भी कम दी गई है. और दोस्तों आप क्या सोचते है Realme Q3 Pro के बारे में कौन सा feature आपको अच्छा लगा और कौन सी price range में इंडिया में launch होना चाहिए? मुझे comment section के अंदर ज़रूर बता है. और ऐसे latest एक अपडे की notification सबसे पहले मिल सके जैसा ही हम यह वीडियो upload करते हैं. तो दोस्तों मिलते हैं अगले latest take update के साथ तब तक के लिए thanks for watching, have a great day, keep smiling.